Hello Friends, Welcome to Literary Love चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो का भी मिस ना करें साथ ही अब आप हमें फेस्बुक पे भी फॉलो कर सकते हैं Friends, आज की वीडियो में हम बात करेंगे Emily Dickinson की एक बहुत ही फेमस पोएम के बारे में जिसका नाम है Before I Got My Eyes Put Out ये पोएम छोटी है और इसकी लैंगुज भले ही बहुत सिंपल है लेकिन इस पोएम में एक बहुत ही गहरी मीनिंग है इस पोएम में Emily Dickinson ने अपनी personal experiences को शेयर किया है वो जानती हैं कि ए दुनिया बहुत ही limited है और साथ ही वो इस बात के लिए भी ready हैं कि इस दुनिया के आगे एक दूसरी दुनिया है और वो जानती हैं कि जो उनकी normalize हैं वो उस दूसरी दुनिया को नहीं देख पाएंगी तो वो खुद को imagine करती हैं बिना अपनी आँखों के अपनी eyesight के मगर फिर भी उन्हें कोई problem नहीं है क्योंकि अब उनकी जो soul है जो उनकी आत्मा है वो इस दुनिया से बाहर देख सकती है उनकी soul एक illuminated soul बन गई है जो physical boundaries के पार जा सकती है और उन्हें अपने साथ आगे की दुनिया को देखने में help करती है Friends, Emily Dickinson एक American poet थी जिनका जन्म हुआ था 10 December 1830 में और उनकी death हुई थी 15 में 1886 में उन्होंने अपनी पूरी lifetime में 1775 poems लिखी है और उनकी सभी poems बहुत ही special मानी जाती है इनमें एक खास बात ये भी है कि उन्होंने अपनी poems का कभी कोई title नहीं रखा और इसलिए जो poem की first line है उसे ही उस poem का title माना जाता है उनकी poems में जारा तर death और immortality के themes हुआ करते हैं उनकी famous poems में Because I could not stop for death I measure every grief I meet और success is counted sweetest ये सभी poems शामिल हैं तो चलिए friends अब poem पर आते हैं और इसे line by line read कर समझने की कोशिश करते हैं Before I got my eye put out यानि जब मेरी आँखों ने देखना बन कर दिया था मैंने अपनी eyesight खो दी थी उससे पहले I liked as well to see मुझे भी उसी तरह देखना पसंद था as other creatures that have eyes उन्हीं बांकी living things की तरह जिनके पास आँखे हैं and no, no other way और मैं कोई दूसरा तरीका नहीं जानती थी यानि जब मेरे पास eyesight थी तो जिस तरह बांकी जीव अपनी surroundings को देखा करते थे मैं भी बिलकुल वैसी ही थी but where it told to me today मगर आज अगर मुझे ये बात कही जाए that I might have the sky for mine कि मैं फिर से आसमान को देख सकती हूँ ये आसमान दोबारा मेरा हो सकता है I tell you that my heart would split for size of me तो मैं तुम्हें बता देती हूँ कि मेरा दिल ये सुनकर तूट जाएगा क्योंकि ये मेरे लिए बहुत ज्यादा है मैंने अपनी लाइफ को accept कर लिया है मैं दुबारा से सभी चीज़ों को नहीं देखना चाहती हूँ क्योंकि ऐसा करने पर हो सकता है कि जो मेरी सूल को illumination मिला है मेरी सूल जिस तरह से आगे इस दुनिया की जो physical boundaries है उससे आगे देख पाती है वो नहीं देख पाएगी इसलिए मुझे अपनी eyesight वापस नहीं चाहिए मुझे इस आसमान को नहीं देखना है The Middles Mine यानि ये घास के मैदान मेरे होते मैं इन्हें देख पाती The Mountains Mine और साथ ही ये पहार भी मेरे होते All Forests, Stintless Stars और साथ ही ये सारा जंगल और सभी चमकते Endless स्तारे ये सभी मेरे होते मैं इन सभी को देख पाती As much of noon as I could take between my finite eyes और साथ ही उतनी ही उस दोपहर को मैं देख पाती उसे अपना बना पाती जितना मेरी ये जो आँखे होती वो मुझे देखने देती यानि अगर मेरे पास eyesight होती तो मैं घास के मैदानो को पहाडों को, जंगलों को तारों को इन सभी को देखती इन सभी को अपना बना लेती उन सभी चीजों पर अपना हग जताती जो मेरी आँखें मुझे देखने देती यानि मैं पक्षियों को उड़ते हुए और नीचे की तरफ जुकते हुए देख पाती और साथ ही सुबह के समय सूरज की जो सुनेरी किरने होती है जो किसी लंबे रास्ते की तरह दिखती है उन्हें भी मैं देख पाती और ये सभी चीजें मेरी होती मैं जब चाहती जितना चाहती इन सभी को देख पाती मगर ये बाते सुनकर मुझे ऐसा लगता है मानो मैं मर गई होती यानि मेरी डेथ हो जाती क्योंकि मैं ऐसा नहीं चाहती हूँ मैं नहीं चाहती हूँ कि मैं इन सभी चीजों को देखूँ भले ही ये सभी बहुत खुबसूरत है मगर ऐसा सोच के ही मुझे लगता है कि मैं मर जाऊंगी So safer, guess with just my soul यानी मैं इसी तरह सुरक्षित हूँ बिना मेरी eyesight के मेरे लिए बस मेरी ये soul ही काफी है Open the window pane और इसी से मैं अपने मन की खिड़कियों को खोल सकती हूँ जो देखना चाहती हूँ देख सकती हूँ Where other creatures put their eyes जहां बांकी सभी creatures अपनी आखों का इस्तेमाल करते हैं In cautious of the sun बिना सूरच के बारे में सोचे यानि बांकी सभी जानवर, बांकी सभी creatures ये नहीं सोचते कि सूरच से उनकी आखों पर क्या फर्क पड़ेगा मगर मैं जानती हूँ कि ये सूरच मेरी आत्मा के लिए कितना जरूरी है और यही आत्मा मेरे मन की खिड़कियों को खोलती है मुझे अपनी eyesight की जरूरत नहीं है देखने के लिए क्योंकि मेरी आत्मा मुझे already सब कुछ देखने में help करती है वो मुझे इस दुनिया की जो physical boundaries है उसके पार दिखाती है जो normal human eyes मुझे कभी नहीं दिखा पाती तो friends यहाँ पर ये poem खत्म होती है poem भले ही बहुत simple है लेकिन इस poem में poet ने अपने views को present किया है कि किस तरह उनके हिसाब से ये physical world कुछ भी नहीं है और वो इस संसार के पार देखना चाती है चाहे इसके लिए उन्हें अपनी eyesight ही क्यों नखोनी पड़े वो जानती है कि उनकी soul उन्हें आगे देखने में मदद करेगी तो friends ये थी Emily Dickinson की poem Before I Got My Eyes Put Out